गुट आफ टर्मा तो हम लोग यूनिट नौ के भी बी टी में हम लोग चले गए अंतिन तोटिक लिखे थे लास्त लास्ती बी तो लेलिखिया अभी बी बीटी कर तो बैलेंस बांड थे ओग भी बीटी हो जाप बैलेंस बांड थे ओग अधिसान योजा कि सप्यली कि सवावजान कि सिद्ध्यां खैसा करते हैं तो आसे पाहलेंस ये अवर्ड़ करते हैं तो सबसे circumstance देने बाले थे लिन्नास पॉली तो लिखेंगे यार थे लिन्नास पॉली के द्वारा दिया गया था सब्सक्रें ये नेक्स के लिखिए इस द्वारी का महतपूर्ण कॉंऀ इस द्वारी का महतपूर्ण ऍनाइ नीम्न है तो देखे इस थ्योरी का महर्दपूर्ण पॉइंट्स नीम्न है तो नम्मर ए में देखे देखे होता क्या है यह सी यो सी यन माइनास और एनेच ती इसको हम लोग एस्ट्रोंग लिगेंड कहता है इसको माजबूत लिगेंड कहाता है तो लिखें सी यो सी यन माइनास और एवन एनेच थिरी माजबूत लिगेंड का उदाहरण है तो सी यो सी यन माइनास और एनेच थिरी माजबूत लिगेंड का उदाहर तो यह देखें हो गया माजबूत लिगेंड माजबूत रहें जैसे देखी आप जमतें यह डी और वाइटल की बात हो तो डी में इस तरह से पॉंच एक दो तीन चार पॉंच थे इसमें मलीजIM इस तरह से अलक्त राव टन आ एंसे अलक्त रंधा खॊंड गूल से भरा हुआ है तो अगर लिगेंड इस तरह का मजबूत लिगेंड रहें होता है तो तो क्या करता है इस अलक्टरन को हूंड रूल के विरूद इस तरह से जोड़ा लगा देता है तो इस तरह से क्या करेगा हूंड रूल के विरूद जोड़ा लगा देंगे हम उससे आसपास्ट हो जाएगा कि जब लिगेंड इस तरह का मजबूत लिगेंड होगा तिस डी और बाइटल में जो अलक्टरन होंगे अगर उसमें बे जोड़ा अलक्टरन इस तरह का होगा तो उसको ठेल के हुंड रूल के विरुद्ध क्या करेगा इस तरह से जोड़ा है तो इस तरह से कम अपका होता है तो चलिए नम्मर बी लिखिए यदी यदी लिगें लिगें माजबूत हो तो याह याह डी और वाइटाल में उपास्थीत उपास्थीत बे जोड़ा अलक्तरान को भूंड रूल के बिरुद बिरुद जोड़ा लगा देता है तो इस तरह से क्या करेगा हूंड रूल के विरुद जोड़ा लगा देगा अलक्तरान का प्यारिंग कर देगा हूंड रूल के विरुद तो यह उसके अबाद देखें लिखिए नंवर सी लिखिए ओरव थारuds हमें जब ली र प्रंताब आपको यादध होंड प्र एलक्टरन देता तो जो एलक्टरन हम लोग भड़ेंगे तो लिगेंड का अलक्टरन हमेशा जोड़ा मेरी भड़ा यह हूंड रूल के दियाम का पालम नहीं करता है तो लिखेंड लिगेंड के द्वारा छोरा गया एलक्टरन डी और वाइटल में हमेशा जोरा में भड़ा जाता है तो इस तरह से देखी एलक्टरन को हम लोग भड़ेंगे जोरा में और एलक्टरन को जोरा में भड़के हम लोग देखेंगे अब देखें यदि अलक्टरन हम लोग भड़ें भी अगर संट्रल मेटल एक्टम लिगेंड के जोरा को भड़ी उसके बाद एक भी अगर बेजोरा अलक्टरन हो गए तो वह पहले भी बताएं कि रंगीन होगा और पारा मेगनेटिक होगा तो लिखें यदि सेंट्रल मेंटल एटम में लिगेंड के एलेक्ट्रान के जोरा को भारने के बाद एक भी बे जोरा एलेक्ट्रान भोतों सीसी रंगीन एबन पारा मेगनेटिक भोगा होगा लेकिन यदि सभी अलेक्ट्रान जोरा में वो तो सीसी रंग हीन एबन डार मेगनेटिक होगा तो इस तरह से देखिए ऐसे उदाहरन हम सब तरह का उदाहरन जब देखिएगा तो बात आप पस्पस्ट हो जाएगा तो इस तरह से देखिए आप अलेक्ट्रन भरेंगे एक भी बेर जोरा मिल जाएगा तो वो आपको रंगीन होजेगा पारा में तो रंगीन होगा और डाय मेगनेटिक हो तो नमबर यी लिखेगा अब देखिए कि अगर देखिएगा है अगरीडाइजेशन में यूज होगा जितना का ऐस है उससे एक कम बलादी देखिएगा अगर ऐसा देखिए उसको करते हम लोग इंडर और वाइटल कंप्लेक्स और लो एस्पी लेकिन जितना का ऐस होगा उतने काड़ी होगा तब आपका आउटर और वाइटल है इस तरह से हम लोग पकड़ सकते हैं तो इंडर और वाइटल है आउटर और वाइटल है है लोग एस्पीन है तो यह भी आपको मिलेगा एक्जंपल लिक्यादी है अलक्ट्रान एन एस एमान एंडी में भड़ा जाएगा तो तो सीसी सी सी ओटर और वाइटल जदी एलक्ट्रान एन एस एमान मिनस वाण डी में भड़ा जाएगा तो सीसी ओटर और वाइटल एमान हाई एस्पीन हाई एस्पीन बाले बाले होंगे लेकिन यदी एन एस एवन एन मैनस वाण डी में एन एस एवन एन मैनस वाण डी में भड़ा जाएगा तो टो सीसी इनर और वाइटल इनर और वाइटल एबर लो एश्पीन तो इस तरह से हाई स्पीन और लो एस्पीन आउटर और और बाइटल और इननर और और बाइटल की बात आप कर सकते हैं तो हाई स्पीन और लो एस्पीन आउटर और और बाइटल इननर और बाइटल हम लोग को पता चलिए अब देखिए यह जटील योगीक है इस जटील योगीक में हैड्री डाइजेशन जो यह हैड्री डाइजेशन पंच तरह का जटील योगीक में हैड्री डाइजेशन पंच परकार के होते हैं जटील योगीक है लिखेंगे कंपलेक्स कंपलेक्स कंपाउंड में नीमन कि पंच में पंच परकार का हैड्री डाइजेशन होता है तो जटील योगीक में नीमन हुआ है यह भी है कि यसा में सुद्धिट कि यह कि कौन लिए चान मोड़ bliver is भी अधर विलिकिशंगो फिले है धुझी कि ए ड्वियोचिए है SP2 hybridization तिसरा SP3D hybridization चौधा SP3D2 hybridization SP3D2 hybridization पाँचमा D2 SP3 hybridization तो इस तरह से देखे तोटल पाँच प्रकाड का hybridization जटील योगिक में यह पाँच तरह क्यों होते हैं तो जमिया अगर SP3 होगा उसका सेफ की अगर हम बाग करें तो सेफ अगर टेटरा हेटरा टेटरा टेटरा हेटरा हो यह होगा अस्कौाइड प्लेंगा तो अस्कौाइड प्लेंग हो अगर यह होगा तो ट्राइगोनल ट्राइगोनल पी रा मीडल होगा ट्राइगोनल पी रा मीडल होगा और यह दोनों में से कोई होगा यह दोनों में से कोई होगा उब कब नेका सिंप तो इस तरह से देखिए हैं ही। आहिसे कालेंगे हं आपका सेव क knife कि कैसा से हैं कि आपका color भी पताइस नेसर भी पताइस तो साथ तरका कोईस्षिन आपसे बनने लगे ट कर दो यह सब हैं होते हैं तो अब कर अगर कोटिनेशन नंब अ अगर कोडिनेशन नमबर अपका चार आजाए तो कोडिनेशन नमबर अगर चार होगा तो चार कोडिनेशन नमबर हैगरिडाइजेशन या तो SP3 होगा और या देखिए DSP2 इसी दोनों मेंसे कोई हैगरिडाइजेशन नमबर यदी चार होगा तो यह होगा या यह होगा दोनों मेंसे कोई होगा और कोडिनेशन नमबर यदी पंच होगा तो कोडिनेशन नमडर यदी 5 होगा तब हैबरी डाइजेशन एक है SP3D होगा तो कोडिनेशन नमडर 4 हुआ तो यह होगा कोडिनेशन नमर 5 हुआ तो यह होगा और कोडिनेशन नमडर यदी 6 होगा तो 6 होगा तो हैबरी डाइजेशन या तो SP3D2 होगा या डीटू एसपी तो इस तरह से देखिए हब्रीडाइजेशन जो को ओडिनेशन नमर से समन्दीत होता हुआ तो कोडिनेशन नमर चार होगा तो यह हो और छह होगा तो यह आठ जानगी तो देखिए चार और छह के की से हम लोग को पता करना पड़ेगा यह की यह की तब देखेंगे उसमें साब कुछ जितना हम ख्योडी लिखें तो देखें अग्जम्पल की बात करेंगे तो जितना थियोरी लिखेंगे सब उसमें यूज बजाएंगे और सभी बात आपको असपरस्ट बजाएगे तो चलिए एक्जम्पल की बात हम करते हैं देखते एक्जम्पल को आदे ही अग्जम्पल रखते हैं तो अग्जम्पल में नम्मर ए रिखेंगे तो चलिए एक एक्जम्पल लिखते हैं यह दिखेंगे एक्जम्पल लिखते हैं जैडें एन एक्ज थीरी हौल फोर पलाश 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 देखेंगे आप साब कुछ पढ़ा तीजेए टोटल थ्योडी आप यूज कर सकते हैं यहां देखो को जदेन का उक्सिदेसन नम्मर पि цвет हैं यह ध्याया रएख्द लिवारा ही कोडीनेशन नम्मर मोणोय डेनिसंटos लां इस तरह कोडीनेशन नम्मर देख्वा यह 1976 9 6 है तो हमको हैं पता करना पड़ेगा क्या कि SP3 है कि DSP2 है इसी दोनों में से कोई होगा या तो यह होगा यह होगा पता करना लेकिन सोचिए कोडिनेशन नंबर यदि चार है तो चार है मतलब दाता पर्मनों की संख्या और दाता पर्मनों चार है मतलब चार जोड़ा लेक्टन छोड़ेगा तो यह क्या करेंगा लीगेंड लीगेंड चार जोड़ा अलेक्टन छोड़ेगा तो लीगेंड चार जोड़ा इस तरह से देखे चार जोड़ा अलेक्टन छोड़ेगा किसको देगा सेंट्रल डॉल मेटल एसको देगा सैंट्रल मेटल ओछ Earth को डेगा अब देखें लीजनड ये चारा लेक्ट्रम मेटल ड आट्म को dei पर अपर अखिर सेंट्रल मेटल एक्टम उसमें जगा खाली है तुस आधार से मेटल जो है मिसके लिए लेने में तोते सेंट्रल मेटल एक्टम आपका कैसे ड है और प्लस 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 का यहां से निकल गया तो यह हो गया और यहां से निकल गया तो यह हो गया और यह हो गया तब देखिए हमको लोग इसको एरेंज करते हैं कि आरगन थिडी टेंड आरगन 3D10 यह 4S आठा खाली आपको पता है कि अगर चोथी कच्छा में हम लोग आ गए तो पीछे पता है चोथा में S भी होता पी बी ओता डी बी होता एफ भी होता तो चोथा आगे तो फोड़ एसडी है पोड़ पी भी है फोड़ डी भी है कानी हाथ यहां देखो अगर डी की बात करो बीम आप पते हैं पूंच घर बनाते हैं एक दो तीन चाहर से पूंच घर बना डी इस F में आप जंगते हैं पीछे बताए गड़ बने और इस P में देखिये आप 3 घर बने तो तो तीन घर बने किसमें 10 अलक्टन है तो एक दो लेकिन अब देखो लीगेंड के लक्टन को घरना, लीगेंड जो आया लक्टन, अब जनते यह लक्टन का जौड़ा इसको देऊं, चार जौड़ा देगा, जिसको संतल में तेल बहुंड लखे गा, तेल यह घुड़ा कि अभी बोले थे थियोरी में इलिगेंड का एलेक्टर पुड़ा जोड़ा ही जाता है साथे साथ जाता वो हूंड रूल का पालन नहीं करता है इस तरह से दो है इस तरह से दो हैं डाइजेशन के लिए एक वह इस वा पी दो ती तीन वह पी हुआ इस तरह से देखें हैं डाइजेशन निकल गया स्कु NE को सबस्क्राइजेशन होंगी है तो देख़ह को पता चल गया क्या पथा दो है इस पीफी हुआ तो शेफ भी पता चल गया देशेप सेफ अभी लिकर था स्बीके थे वहतात तो एक्टाया है यह पताइड़ल है। त्रैटरा है फ। अब elaborative सबस्क्ताइब कि ने आधातें देखिए ळान। गमें पता ल में अज्की में आयं तो ये डा मैगनेटीज को और कलोर हो दो काला देखिये खोद देखेस साप जोरा में साफ जोरा में तो क्या देखा राणी मी क्या है तो इस तरह से अब कुछ हम लोग को पता चल गिए और त्य Egity तो यह हम लोग एक जंपल देख लिए अब आई यह दूसरा एक जंपल की बाद करें तो नमबर दी लिखिए नमबर दी लिखिए तो दी लिखिएगा न आई C jack ह्वूल पोर मैनस अब देखें यह हो आई इन आई C अईन होल पोर मैनस अब देखो जो एन आई C अईन फोर मैनस मैनस तो यह ान आय कं ऑ सिनेत्हरा नंप मिखिएशन そ सब्सक्राइब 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 अक्सिदेशन नम्मर्ण प्लस्टू मतलब हो जाएगा यह प्लस प्लस यह पर कोडिनेशन नमर्द को यहां भी चारे है तक गेखना पड़ेगा कि यह होगा कि यहोगा तो कौन होगा और फिर लीगेंड जो है चार्जवरा अलक्त्रां छोडेगा चार जोड़ेगा च्तेसि जुक्त है अब हमको चेट करना पर यहां से देखते हैं क्योंकि यहां Central Metal Atom हम लोग का जो है वो Central Metal Atom क्या है एन आय प्लस प्लस अब देखों यह है एन आय प्लस प्लस एन आ का पर्मनु संख्यन अंत अथाइस होता है तो लिखेंगे हम लोग आड़ गर 4S2 3D अठाड़ दो वीस आठ अथाइस होता है अठाड़ लेकिन दो प्लस है तो दो यहां से निकल जाए और दो यहां से निकल जाएगा तो देखों क्या बच गया बच गया आड़ गन 3D8 और 4S4P4D तो इस तरह से और इस तरह से हो गया तो देखिया यह घी में आप जनते हैं डी में पंच गड़ बना देंगे एक दो तीन चाड़ यह एस में एक गड़ बना दें यह पी में तीन घर अब देखोंगे यहां आठ अलक्तरन है तो भरेंगे एक दो तीन चार पंच छे साथ देखें आठ बना और आठ भर दिये तो यहां देखें दिक्कत क्या है यह लीगेंड जो है मजबूत है यह भी मताय थी कि अगर लिए मजबूत हो सीयों सीयर माइनस एनस यह मजबूत है तो देखें लिखा हुआ है कि मजबूत यदि होगा तो वह हूंड रूल के विरुद अलक्तरन को ठेल यह लिगेंड चुकी मजबूत है इसलिए चाक्ड़ेगा यह जहां से इस अलक्तरन को भ हिसे एक कंडी है देख एकड़ासमे एकडरा समूं.. एकडरा समे एककडरा समीख करवरी डाईजेसन फोलक्तरन क्वेशि millennials में नगई जिखेंगे है और देखेन डाईजेशन सब्सक्राइब कहों खिए हिस तरह से है एप्रिडाइजेशन है खेगे हम पता चलके हम लोग को है री डाइजेशन देखे क्या पता चला है घ्री डाइजेशन पता चला डी एस पी टू यह अब सेप देखि जाब यह यह हडी डाइजेशन हुआ है यह घरिटाइजेशन होतो बोले थे स्कुआइड लेंए है कि आज को रहे हैं यह को अद्ध सब जब सब जब जौराम है सब जौरा में तो असले यह डाइबे अजिक होग सब्राम होग उसके बाद देखा हुआ सब्सक्राइटार कडिक इस स्लीड टेल लिया और यह कम डिया दोगा इनार अलगा को इनार और मैंटल सी शी इन्नाड और्वाइटल सीसी और बोले जब इन्नाड और्वाइटल होगा तो वो क्या होगा लो एस्पीन होगा तो इन्नाड और्वाइटल होगा और लो एस्पीन होगा तो इस तरह से देखी हम लोग को एस्ट्रोम लिगेंड वला भी उदाहनन मिल वे दा तो यह था लिगेंड जब माजबूत होगा बी हो गया अब नमबर सी लिखिए तो दारन और लेते हैं इता हैं तो जब आरन और लेते हैं। लेते हैं। लेते हैं। सीओं पित्व मैंना कि देखिए तो हुँआ देखिया थे ओए D कि अबहुत हो जाए कि अधितर्ड यह क्यों प्लास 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 यह प्लास यह धिकाना देखें का यह एक कोर्डिएशन नमबर बीद्ट कोडिनेशन नमर छे हैं और छे हैं तो क्या सिखाएए थे आपको कि छो या तो SP3 D2 होगा या D2 SP3 इसी दोनों में से कोई होगा और दोनों में से कोई होगा और सेब तो जन्ठें एक टार हुगा हुग है कोई लेकिन यहां देखिए कोडिनेशन नमबर 6 है तो लिगेंड क्या करे का लिगेंड चार नहीं 6 जोड़ा लुटन चोड़ेता है कि यहां चार जोड़ा नहीं होगा बलकि छे जोड़ा इस तरह से छे जोड़ा किसको देगा तो सेंट्रल में तरह को देगा अब देखिए हम लोग है पता कर सकते हैं जैसे सब्सक्राइब कर देखो क्या हम लोग का सी यो पलास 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 और को बार्ट का 27 आप जनुते हैं लिखेंगे आड़ गार सब्सक्राइब कर देखो यहां से निकलेगा यहां से निकलेगा तो देखो यह हो गया आप देखो क्या हो गया हो गया हो गया हम लोग का आड़ गया 3D6 और 4S 4P 4D तो यह होगी आप देखो यह D जो है के दिए मनें हम लोग दंगते हैं घर कुछ बनाते एक दो टी चार, यह S में एक बनाते यह P में कि यह P आपका पी में 3 और और यह D देखिए इस D में पत्याप को एक दो तीन चार इस तरह से अगहा है तो अब देखो इसमें है कितना जी 6 है तो एक दो तीन चार पॉंच चैनल और इस तरह से देखिए होगी अब देखिए जो लीगेंड है अगर मजबूत रहता तो मजबूत रहता तीस अलगता हैं को ठेल देता यह दोनों को ठेल के यहां देता लेकिन मजबूत तो है नहीं और मजबूत नहीं है मतलब खेलेगा नहीं खेलेगा नहीं तो आगे आपको बार्मन कड़ेगा तो 6 जड़ा बार्मन है तो एफ दो तीन चार पॉंच छे तो इस तरह से देखो हाइब्रीडाइजेशन हम लोग का निकला क्या तो एफ गो एस लिया फिर पी देखो तीन घ आपको निकला क्या नहीं हो तो चल्व आपका चल गया पता चल गया एस पी दीकल डीटू होगया हगी डाएजेशन तो स्पीदू होकी हगिदाएजेशन और फिर सेफ देखो तो सेफ आप क्या थिए ना को शाइस Chandler 2 आपक़न हुगा अधरल हुदेखि यहां लेक्टन है वे जोड़ा अच्छ कह वह पता है भाग मेगनेटिक vaca वे जोड़ा कर फिर देखे जे अधिया अभी देखें जितना ऐसा उतने काड़ी ऑफड़ी है इतना पर इस तरह इसा उतने काड़ी यह टांग अलवडल नहीं होगा क्या और इस तरह से देखे हम लोर तिसरा अवदा हरन देखली एक और देखेंगे एक और आध्धाउंपल देखते हम लोर कि यह दो और बात लड़ते हैं तो चलिए कुदारण और लिकित तो करतें तो करतें कर दोगालों कि तो तो सीयार का ओक्छीडेसान नमठ्स कसी को Almost पत्ला सब्सक्राइक ग्याह को जो टॉलता करना है ढहला एक देखते हैं क्या होता है तो आईए हैं लेते हैं सी आर को तो यह देखो सियार पर तीन गोपलास है लिखेंगे हमों लोग आरगान थिरी डाठाड़ा दोबीस चार चौबीस तो देखें यह पता अप्वाद होता है यहां पंच हो जाए और पंच हो जाए जो तीन गों निकाल एक गों तो यहां से निकालेंगे तो यहां से निकालेंगा तो यह 3 हो जाए तो देखो क्या हो गया हम लोग का हो गया अब देखें इस डी में बनाएए एक दो तीन चार इस एस में एक बनाएए वा इस पी में तीन बनाएए वा ताब दो अब गया कि में यहां तो डी में यहां सकते हैं झीओ फोट इस तरह से यही उन भीटार मृतिश्यर काईली यह कि दी एक गो एस और पी डी डी दोल याने इसलिए डी टू एको एसलिया पी तीन नहीं है तो देखें हो गया डी टू एस पी थिरी होगे इस तरह से डी टू अब देखें है आपको पता चल गया क्या तो डी टू एस पी तो डी टू एस पी थिली होगे इसलिए रंगीन होगा और फिर देखें क्या हुआ भीतार का लिया है यह एक सब्सक्राइब यह इसलिए वह जागा इन्नर ऑड़ वाइटल सीची और है के जगह क्या जाएगा लोग तो इस तरह से देखें आप अपर हैब्री डाइजेशन निकाल सकते हैं रंगीन है की रंग हीन है यह निकाल सकते हैं पाड़ा मेगनेटिक होगा की यह निकाल सकते हैं आउटर और बाइटल होगा की इंदर और बाइटल होगा यह निकाल सकते हैं हाइस्पीन होगा लोगा यह निकाल सकते हैं तो इन सभी प्राश्ण को अब आप बना सकते हैं तापके ग्रूप में हम सेंड कर चुके हैं सेव हैं यह 27 उन सभी को सभी बच कर सकते हैं तो इन सभी बात को अब आप करेंगे तो यह था आपका भी बी टी हम लोग सीखें लेकिन उसमें इतनी बात हम आपको सिखा दिये तो आप करेंगे आप जन्रम है जो भी है अपना काम करते चलेंगे देवते चलेंगे बनाते चलेंगे ठीक है तो यह था आपका धेलेंस बाउंड थ्योरी का कंसेप्ट आपको मिल गया तो अब बनाइए सभी बच्चे उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे और आगे पढ़ते हैं मरेंट मेरीज्म इन-शी रहेंगे आईको मेरीज्म इन-शी तो आई-शो मेरीज्म इन-शीषी खेंगे जट टेल याओगीत.. जटील योगिक में समावजबता, तो जटील योगिक में समावजबता, तो यहीं से हम लोग नेक्स्ट पार्ट देखते हैं, तो यहीं से मिलते हम लोग, अगले कलास में यहीं से देखेंगे, तो सब लोग पढ़िए, मन लगा के पढ़ते रहें, अभी हम यहां विदा ले रहे हैं, धन्यवाद.